दोस्तों, मैं Unacademy के लर्निंग ऐप पर भी एजुकेटर हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर सकते हो वहां पर, जहां पर मैं विभिन्न गवर्नमेंट एग्जाम जैसे रेलवे, एसएससी, बैंक, पुलिस इत्यादि के संपूर्ण कोर्स की वीडियो अवेलेबल कराता हूं। तो आप Unacademy का एप्लीकेशन डाउनलोड करके नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके मुझे फॉलो कर सकते हो। हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel Top Trending GK में। दोस्तों, मैं Rajasthan police के एग्जाम से जस्ट एक दिन पूर्व लेकर आ गया हूं मुख्य पेपर के भाग-स की क्यूज, जिसमें 61 से 120 तक के 60 क्वेश्चन को कवर किया गया है। इस क्यूज को अटेम्प्ट करने से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आप इस भाग में कितना स्कोर कर पाएंगे। यहाँ पर पेपर का लेवल मॉडरेट रखा गया है, जैसा कि मुख्य परीक्षा में आने की संभावना है। तो पेपर को पूरा अटेम्प्ट करना, जैसे आपका कॉन्फिडेंट लेवल बढ़ जाएगा और आपको एग्जाम में पेपर करने में कोई भी हेडेक नहीं आएगी। मेरे को कमेंट करके बताना जरूर कि आपने कितना स्कोर किया है। इसमें प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको 5 सेकंड का समय मिलेगा। यह शुरू करते हैं यहाँ पे 61 क्वेश्चन से। वह पहला राजपूत शासक कौन था जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? राज, राव उदय सिंह, राव मालदेव, राव चंद्रसेन, राव जोधा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3 राव चंद्रसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 62, लंगा जाति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? सीकर बाड़मेर, जैसलमेर बीकानेर, जैसलमेर बाड़मेर, बाड़मेर बीकानेर। यहाँ पे करेक्ट आंसर है जैसलमेर बाड़मेर, ऑप्शन नंबर 3। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है 63, सौर ऊर्जा उपक्रम क्षेत्र संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर 1 जोधपुर बाड़मेर जैसलमेर, 2 नागौर जोधपुर पाली, 3 जोधपुर जालोर पाली और 4 है जैसलमेर बाड़मेर जालोर। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 1 जोधपुर बाड़मेर और जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शिलालेख में भीलों के सामाजिक जीवन पर प्रकाश डाला गया है? चीके का शिलालेख, नेमिनाथ शिलालेख, श्रृंगी ऋषि शिलालेख और बिजोलिया शिलालेख। तो इसका करेक्ट आंसर है श्रृंगी ऋषि शिलालेख, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, जयपुर के राजा ईश्वर सिंह के समय का वह चित्रकार जिसने आदम कद चित्र बनाकर चित्रकला में नई परंपरा डाली। नूरुद्दीन, कृपाराम, बलदेव या Sahib Ram. Correct answer option number 4 Sahib Ram. Next question है यहाँ पे, ग्रेनाइट पत्थर व चूने से निर्मित बांध है। जवाई, बंद बारेठा, पांचना, माही बजाज सागर।
करेक्ट आंसर है जवाई बांध, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, किस सिसोदिया शासक ने साथियों तथा प्रजा में सैनिक जीवन की अभिव्यक्ति के लिए विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी? अमर सिंह, संग्राम सिंह द्वितीय, राज सिंह या महाराजा जय सिंह? सही आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन, राज सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन 68, सिवाना का किला एक पर्वतीय दुर्ग है जो बाड़मेर जिले में अवस्थित है। इसका निर्माण वीरनारायण पंवार ने कब करवाया था? सातवीं सदी, नौवीं सदी, दसवीं सदी या पंद्रहवीं सदी में? करेक्ट आंसर दसवीं सदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से जिले परस्पर संलग्न है? आप यहाँ पे जिलों का ऑप्शन देख सकते हो। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर नागौर, सीकर और झुंझुनू। दो नंबर ऑप्शन है इसका सही जवाब। नागौर, सीकर, झुंझुनू आपस में परस्पर संलग्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजीत सिंह द्वारा दुर्गादास को मारवाड़ से निष्कासित कर देने पर उसने कहाँ सेवा प्रारंभ की थी? जसवंत सिंह द्वितीय, भारमल, अमर सिंह द्वितीय या उदय सिंह? करेक्ट आंसर है यहाँ पे अमर सिंह द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन 71, निम्न को सुमेलित कीजिए। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं नीचे और इसको आपको सही सुमेलित करना है। यहाँ पे आपको मैं 10 सेकंड का समय दे देता हूँ। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, वंश भास्कर है वो सूर्यमल मिश्रण, रूठी रानी है वो केसरी सिंह बारहठ और सेनानी है वो मेघराज मुकुल और पाथल और पीतल है वो है कन्हैयालाल सेठिया की रचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाड़ौती के पठार में राजस्थान का कौन सा क्षेत्र सम्मिलित किया जा सकता है? करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक, दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की प्राचीन सभ्यता नगरी किस जिले में विकसित हुई है जहां से सिवी जनपद के सिक्के मिले हैं? चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, टोंक, उदयपुर। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब लहरिए की धारियां एक दूसरे को काटती हुई बनाई जाती हैं जो वह क्या कहलाती है? करेक्ट आंसर उसको मोहटड़ा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, राजस्थान के किस भौतिक विभाग में जनसंख्या घनत्व अधिक है? यहाँ पे जनसंख्या नहीं पूछा है, जनसंख्या घनत्व पूछा है।
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर तीन, पूर्वी मैदानी भाग, जिसमें 39 परसेंट जनसंख्या है और उसका जो क्षेत्रफल है वो है 23 परसेंट। इस प्रकार जो घनत्व आता है क्षेत्रफल के सापेक्ष वो है पूर्वी मैदानी भाग में सबसे ज्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, जेलर खोल दरवाजा हमें भी जेल जाना है, जेल तेरी है न तेरे बाप दादों की, हमारी मातृभूमि को बनाया बंदी खाना है, जेलर खोल दरवाजा हमें भी जेल जाना है। उपरोक्त पंक्ति किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा कही गई है? कवि तेज, गंगाबाई, सागरमल गोपा या जय नारायण व्यास। करेक्ट आंसर कवि तेज द्वारा कही गई है ये पंक्तियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगत बताइए। यहाँ पे कुंदन कला जयपुर, पटचित्रण शाहपुरा, टेरिकोटा की मूर्तियां मोलेला नाहत द्वारा, इसमें से सुसंगत कौन सा है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार सही है, यानी सभी एकदम सुसंगत है, कोई भी गलत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको सुमिलित करना है, पठार पर्वत दिए गए हैं और ये कौन से जिले में अवस्थित हैं। आपको दस सेकंड का समय मिलेगा इसके लिए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मतलब मेसा का पठार चित्तौड़गढ़, भोमट का पठार उदयपुर, अड़ावाला पठार है जो बूंदी और सुंडा पर्वत है वो जालोर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप समय ज्यादा लेना चाहते हो किसी भी क्वेश्चन में तो आपको वीडियो पॉज करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राजपूत शासक को हिंदू सुल्तान के नाम से संबोधित किया जाता है? यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कुंभा को। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वस्त्र आदिवासी स्त्रियों द्वारा नहीं पहना जाता है? ऑप्शन नंबर चार, अंग रखा, जो कि आदिवासी पुरुषों द्वारा पहना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर जिले के कोटड़ी तहसील की अरावली की पहाड़ियों से निकलने वाली वह नदी जो खंबात की खाड़ी में गिरती है। ऑप्शन नंबर चार, साबरमती। अगला क्वेश्चन, ढोल बाजे चंग बाजे भलो बाजे बांकियो, एजेंट को मारकर दरवाजे पर टांकियो। ये यहाँ एजेंट को मारकर इस वाक्यांश में किस एजेंट को मारने की बात कही गई है? सही जवाब है मोक मिशन को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा महल उदयपुर शहर में नहीं है? यहाँ पे उदयपुर शहर की बात की जा रही है। राजमहल, जगमंदिर, जगनिवास और रानी हाडी का महल।
तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार रानी हाडी का महल है, जो शहर में नहीं है, शहर से बाहर है, सलूम्बर उदयपुर में। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, यहाँ आपको आपको सूची एक को सूची दो से मैच कराना है, जहाँ पे अरावली शिखर और जिला के बारे में आपको मैचिंग करनी है। आपको नीचे यहाँ पे कूट दे दी, ओके, आप वीडियो को पॉज करके ज़्यादा समय ले सकते हो, बाकी मैं उत्तर बता देता हूँ इसका। यहाँ पे सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, यहाँ पे रघुनाथगढ़ है, इसका सही जवाब है सीकर की पहाड़ियों से, और जो गुरु शिखर है उसका है सिरोही की, जरगा है वो है उदयपुर की, और जो जयगढ़ है वो है जयपुर की पहाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन कब प्रारंभ हुआ था? करेक्ट आंसर दो, उन्नीस सौ इकतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारी सौंदर्य किस शैली की प्रमुख विशेषता है? तो किशनगढ़ शैली की नारी सौंदर्य प्रमुख विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, बनास नदी राज्य की सबसे बड़ी पूर्ण बहाव वाली नदी है, इसका उद्गम किस जिले में है? बनास का उद्गम। ऑप्शन नंबर तीन राजसमंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य एवं महासतियों का टीला निम्न में से किस स्थल से मिला है? तो ये मिला है बागोर से, जो कि भीलवाड़ा कोठारी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में गुर्जर संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? गुर्जर संप्रदाय। सही जवाब एक दांतड़ा भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का वह जिला जो हरियाणा को स्पर्श नहीं करता है? करेक्ट आंसर है यहाँ पे भीलवाड़ा। राजस्थान के सात जिले हैं जो हरियाणा को स्पर्श करते हैं, जयपुर, भरतपुर, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू, चुरू और अलवर। अगला क्वेश्चन है नाइन्टी वन, मुगल सम्राट अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर में जोधपुर को किसे सुपुर्द किया था? सही जवाब ऑप्शन नंबर दो बीकानेर के राय सिंह। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लोक देवी मेवाड़ में स्थित नहीं है? आंसर तीन सुगाली माता। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का गोठ मांगलोद क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? गोठ मांगलोद। ऑप्शन नंबर दो जिप्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्टी फोर्थ, 1934 में स्थापित मारवाड़ प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे?
Correct answer Bhanwarlal Sarraf. Next question, निम्न में से कौन से नृत्य में वाद्य यंत्र के रूप में चार या पांच ढोल बजाए जाते हैं? तो इसका सही जवाब है ढोल नृत्य, जो कि जालोर जिले में मुख्यतः होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको कंजर्वेशन रिजर्व और जिलों को आपस में सुमेलित करना है और ज़्यादा समय लेने के लिए वीडियो को पॉज कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही है, गोगेलाव है वो है नागौर में, जो जोड़बीर गाडवाला है वो है बीकानेर में, गुड्डा विष्णुयान है ये है जोधपुर में, और जो सुंधा माता है वो है जालोर जिले में। अगला क्वेश्चन, उदयपुर की पिछोला झील में स्थित जग मंदिर महलों को किस राणा ने बनवाना शुरू किया था? दो नंबर ऑप्शन सही है, करणी सिंह। अगला क्वेश्चन, जैतम तोल राठौड़ को किस लोक देवता के नाम से जाना जाता है? जैतम लोत राठौड़। सही जवाब है आलमजी। अगला क्वेश्चन है, आपको खारे पानी की झीलों को जिलों से मैच करवाना है। यहाँ पे आपको कूट दिया गया है। तो यहाँ पे सही जवाब है ऑप्शन नंबर दो, जो सांबर झील है वो है जयपुर में, डीडवाना है ये है नागौर में, पचपदरा बाड़मेर में और लूणकरणसर है बीकानेर में। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस शासक ने औरंगजेब की मृत्यु जो हुई थी 1707 ईस्वी में के बाद हुए मुगल उत्तराधिकार संघर्ष में शहजादे मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम का नाम है का पक्ष लिया था, तो वो कौन सा शासक था? करेक्ट आंसर अमर सिंह द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र में प्रयोग की जाने वाली बोली है। सही जवाब मारवाड़ी। अगला क्वेश्चन है, पशु प्रजनन केंद्रों को पशु नस्लों से आपको सुमेलित करना है। यहाँ पे पशु प्रजनन केंद्र दिए गए और नस्ल दी गई है, तो इसका सही ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन है एक नंबर, यानी डग है जो गिर मालवी, कुमेर है मुर्रा भैंस, चांदन गांव जैसलमेर है थार पारकर, जो नोहर हनुमानगढ़ है वहां पे राठी नस्ल प्रमुख है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हरमाड़ा का युद्ध हुआ था किसके मध्य हुआ था? यहाँ पे सही जवाब है ये हरमाड़ा का युद्ध हुआ था शेर शाह के सेना नायक हाजी खां एवं उदय सिंह के मध्य, ये हुआ था 1557 में, पंद्रह सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन, डामोर जनजाति से संबंधित मेले हैं।
सही जवाब है एक और दो दोनों, छेला बावजी का मेला और ग्यारस की रेवाड़ी का मेला, ये मुख्यतः मेले डूंगरपुर, बांसवाड़ा और उदयपुर में होते हैं। अगला क्वेश्चन, मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? मध्य अरावली की। सही जवाब है मोरामजी है, ये अजमेर की है, जो है 933 मीटर ऊंची। अगला क्वेश्चन, मेवाड़ राजकुमारी कृष्णा कुमारी के विवाह के संदर्भ में जयपुर एवं मारवाड़ के शासकों के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था कृष्णा कुमारी के विवाह के संदर्भ में? सही जवाब है गिंगोली का युद्ध। अगला क्वेश्चन 107वां, कांकन डोर बांधना नामक रिवाज निम्न में से किस अवसर पर किया जाता है? सही जवाब है विवाहोत्सव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जैविक उद्यान जो बायोलॉजिकल पार्क है वो राजस्थान में है? उपरोक्त सभी है, नाहरगढ़, सज्जनगढ़ और मासिया सभी राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बर्टन और उनके दो पुत्र कहाँ पर मारे गए थे? तो ये मारे गए थे कोटा में, जहाँ सबसे अधिक विद्रोह हुआ था। अगला क्वेश्चन, स्त्री पुरुषों को दासों के रूप में रखने की परंपरा को क्या कहते हैं? स्त्री पुरुषों को दासों के रूप में। सही जवाब है ऑप्शन नंबर चार, गोला। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश से निकलने वाली वह नदी जिस पर सर्वाधिक बांध बनाए गए हैं? तो वह नदी है चंबल, जिसपे तीन बांध है, राणा प्रताप सागर, कोटा बैराज और जवाहर सागर। अगला क्वेश्चन, मारवाड़ का वह शासक जिसे मध्यकालीन लेखकों द्वारा भारत का महान पुरुषार्थी राजकुमार कहा गया है? करेक्ट आंसर एक, राव मालदेव। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, बनी ठणी राधा कृष्ण गीत गोविंद कृष्ण लीलाओं व आखेट का चित्रण किस शैली में प्रमुख विषय है? तो ये शैली है किशनगढ़ की शैली। अगला क्वेश्चन, चौधरी कुंभाराम नहर द्वारा लाभान्वित जिले युग में है। कुंभाराम नहर।
तो वह जिले हैं हनुमानगढ़ और झुंझुनू, उसके साथ चूरू भी है, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देशी रियासत में अपेक्षा कर सबसे बाद में प्रजामंडल की स्थापना हुई थी? प्रजामंडल सबसे बाद में किस रियासत में हुआ था? सही जवाब है झालावाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक के जन्म पर किया जाने वाला संस्कार है नामकरण, निष्क्रमण, जातक्रम या अन्नप्राशन? सही जवाब है जातक्रम। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? सही जवाब है कोलायत, जो बीकानेर में पड़ती है, तो ये झील खारे पानी की नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस युद्ध में पहली बार राजपूत मराठों को पराजित करने में सफल रहे? सही जवाब है तुंगा का युद्ध। अगला क्वेश्चन, आपको यहाँ पे सुमेलित करना है हवेली और वह कौन से स्थान पर अवस्थित है। वीडियो को पॉज करके कर सकते हो। यहाँ पे सही जवाब है ऑप्शन नंबर दो, जिसमें पोधार की हवेली नवलगढ़ झुंझुनू, सोने चांदी की हवेली है महानसर, पंचारी की हवेली है श्री माधोपुर और सालिम सिंह की हवेली है जैसलमेर। और इस क्विज का लास्ट क्वेश्चन है एक सौ बीसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा नगर बलुआ पत्थर कटक पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर चार बूंदी। दोस्तों आपने कितने क्वेश्चन करेक्ट किए मेरे को नीचे कमेंट करके बताना जरूर।
और दोस्तों जैसे ही rajasthan police के प्रत्येक शिफ्ट का एग्जाम खत्म होता है तो उसके तुरंत एक या दो घंटे में मैं एकदम सटीक उसकी आंसर की डाल दूंगा। तो अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल आइकन वाले बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए और पास के बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जैसे ही लेटेस्ट वीडियो आए आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो मैं मिलता हूं ऐसे ही किसी नए वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।